लोग काम करते हैं यह एक एक कार्टा की पार्टी है और से बीच एक बड़ी चानकारी मिल रही है वो आप तक साजा कर लेते हैं बड़ी खबर आपको बताएं इसे बीच एक बड़ी चानकारी मुक्यमंत्री बजनलाल शर्मा का आज दौरा रहने वाला है ज्जार्खन का रहेगा दोपहर सवा दो बजे यानि दो बज कर पंदरा मिनट पर परिवर्तन यात्रा जन्सभा में भी शुरकत उनकी रहने वाली है फिर शाम चार बजे के आसपास देवघर एरपूर्ट से वापस वो रबाना हो जाएंगे तो आज जार्खन में उनके कई कारिक्रम रह करने वाले हैं कई महत्रपूर्ण कारिक्रमों में आज मुख्यमंत्री भचलार शर्मा की मौजूद की रहेगे आज जार्खन के दोरे पर रहेंगे सुबह साड़े क्यारा बजे देवघर एरपूर्ट पहुचेंगे जार्खन के देवघर एरपूर्ट और फिर दोपहर ब पिर होगी और उसके बाद राजवी एरपूर्ट पहुचेंगे चार बचकर चालीस मिनट पर राजवी में प्रवासी राज़स्थानी सममेलन होने वाला है उसी में हिस्सा लेने के लिए सीम शर्मा पहुचेंगे शाम चैबच कर शाम चैबजे से साड़े साथ बजे तक स मिनट कारिक्रम हम आपको बताने कितने बजे कहां पर CM शर्मा की जो मौजूद की है वो रहने वाली है राचे में प्रवासी राजस्थान सम्मेलन का भी कारिक्रम रहने वाला है जिसमें उनका उनकी उपस्तिती देखने को मिलेगी 6 से लेकर 7.30 बजे तक यानी 1.5 घंटे स् 9.40 मिनट पर भी फिर वो वापस जैपूर एरपोर्ट पहुचेंगे तो यह पूरा उनका मिनट टो मिनट कारिक्रम है आज करीब साड़े ग्यारा बज़े से उनके कारिक्रम शुरू हो जाएंगे कहीं वो एरपोर्ट पहुचेंगे तो कहीं पर स्वन भूमी बैंकेट में उनका कारिक्रम डेश घंटे का शुरू का रहने वाला है तो देवघर एरपोर्ट फिर राचुई एरपोर्ट उसके बाद मीडिया से बाच्चीत तो यह तमाम वो कारिक्रम रहने वाला है फिर नौ बचकर 40 मिनट को जैपूर एरपोर्ट पहुचेंगे वापस यानि तो राचे में प्रवासी राजिस्थानी सम्मेलन में उनकी मौजूद की देखने को मिलेगी 6-7.5 वजे तक शाम को स्वन भूमी बैंकिट में जो राजिस्थानी प्रवासी सम्मेलन है वो आयूजित होगा उसके बाद मीडिया से भी खास वारता करेंगे बाच्चीत करें किस तरह की कारिकरम रहे किस तरह की विश श विशिष्थान रही उन तमाम पेलू को लेकर वह सकata are media से तो राचे में प्रवासी राजिस्थानी सम्मेलन में हिस्सा लिए ऊस सुभा से उनके बाक टू बैक कई सारे कारिकरम रहने वाला है जोकि रात तल인지 यूज चलने वाल उनकी मौझूट की रहने वाली है वो आपको बता रहे हैं